आप जानते हैं जम्मू कश्मीर के अंदर खास करके जम्मू में टोरिजम सेक्टर इतना पिछड़ा हुआ क्यूं है? यानि कि यहाँ पर सेलानी जम्मू के अंदर कम क्यूं आते हैं? उसके पीछे काफी सारे कारण है. अगर मैं एक एक कारण को बताना शुरू करूँगा तो काफी लंबा ये वीडियो बन जाएगा. लेकिन आज मैं एक परमुक कारण का आपके सामने बताने जा रहा हूँ कि परमुक कारण क्या है? कि जम्मू में सेलानी यानि कि टूरिस्ट यहाँ पर नहीं आते हैं. उसका कारण है मेरे पीछे लगा हुआ ये बोर्ड. आईए आपको करीब से दिखाते हैं. ये जम्मू कश्मी टूरिजम द्वारा ये बोर्ड लगाया गया है. अब पताने किस समझदार ने ये बड़ा अच्छा उपर लोगों लगा है जम्मू कश्मी टूरिजम का उसके साथ लिखा है जम्मू कश्मी टूरिजम. पहली जगा बताए लखनपूर, कठुवा, सामबा, चिच्ची माता, बावा सिद्गोरिया, बावा चमलेयाल. अब यहां से रास्ता है इन सभी जगा कितने किलो मीटर पर है, अब पता नहीं कौन से समयदार ने ये बोर्ड डिजाइन किया है, और कौन से समयदार ने इस बोर्ड को पास किया है, और जम्मू कश्मी टूरिजम विभा कितना समयदार है, वो ये बोर्ड ही बता रहा है. अब जम्मू कश्मीर के अंदर अगर क कोई सेलानी आता है सपोस कीजिए कि मैं ही कोई सेलानी हूँ और अगर मैं इस बोर्ड को देखता हूँ और मैंने बाबा सिद्गोरिया जाना है तो बाबा सिद्गोरिया यहां से कितने किलो मीटर है यहां पर नहीं लिखा है लेकिन यह एरो जरूर दिया है कि आगे जाना है कितने किलो मीटर है दो किलो मीटर चार छे दस बारा वो कुछ नहीं लिखा है अब जमू कश्मी टूरिजम को पता नहीं किस समझदार ने ये बोर्ड रिकमेंड किया और उसके बाद ये बोर्ड लगा है हालां कि इस बोर्ड की खबर मैं काफी बार कर चुका हूँ लेकिन अभी तक इस बोर्ड के ओपर किलो मीटर नहीं लिखेगे कि कितने किलो मीटर पे कौन सी जगा है एक बार मैं आपको फिर से क्लोज अप में दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पर लखनपूर कितने किलो मीटर है नहीं पता कठुवा कितने किलोमेटर है नहीं पता सामबा कितने किलोमेटर है नहीं पता चिची माता कितने किलोमेटर है नहीं पता बाबा सिद्ध गोरिया कितने किलोमेटर है नहीं पता बाबा चम्बलियाल जी कितने किलोमेटर है नहीं पता आप पतानी कौन सा समझदार इंसान है जिसने ये बोर्ट लगवाया है जम्मू कश्मी टूरिजम आपकी तरफ से काफी सारा काम किया जा रहा है जम्मू के टूरिजम को बढ़ावा देने के लिए मैं आपको मुबारख बात देता हूँ और आप जम्मू कश्मी टूरिजम इसी तरह से काम करते रहे ताकि जम्मू का टूरिजम जो है इसी तरह से बढ़ता रहे बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग देखते रहें जेके मीडिया आशी श्कोली जेके मीडिया के लिए जैहिन